जब से देश में भाजपा की हिंदूवादी मोदी सरकार आई है, भाजपा को मुस्लिम देशों में रह रहे हिंदुओं की बड़ी चिंता सता रही है। इसकी जानकारी भाजपा ही समय समय पर मुस्लिम देशों में रहने वाले हिंदुओं को खतरे में बताकर शोर मचाकर भी दी जाती है। वहीं मोदी सरकार मुस्लिम देशों में रह रहे हिंदुओं को भारत में बुलाने के लिए सी ए ए और NRC कानून भी ले आई। भाजपा हमेशा कहती आई है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में रहने वाले करोड़ों हिंदू खतरे में हैं, वहां उनका हर स्तर पर शोषण हो रहा है। लेकिन श्रीलंका, नेपाल, इंडोनेशिया, तिब्बत, थाईलैंड, अमेरिका और इंग्लैंड के प्रवासी हिंदुओं के शोषण पर भाजपा चुप्पी साधे रहती है। चूंकि चुनावी भाषण में मोदी ने प्रवासी हिंदुओं को भारत लाने और उन्हें नागरिकता दिलाने की बात कही थी, इसीलिए दुश्मन पाकिस्तान से हजारों हिंदू अपने वतन लौट आए। कानून के तहत नागरिकता पाने के लिए प्रवासी हिंदुओं को पहले अपने ही मुल्क में ग्यारह साल तक अस्थायी कैंप में गुजारने हैं, उसके बाद उन्हें भारत की नागरिकता मिलेगी। लेकिन मोदी सरकार ने सी ए ए NRC कानून में इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह से पहले भारत आए सभी प्रवासी हिंदुओं को भारत की नागरिकता देने का ऐलान कर दिया। हजारों हिंदू परिवार भारत की नागरिकता पाने के लिए राजस्थान, दिल्ली और पंजाब के कैंपों में रात दिन गुजार रहे हैं। करीब सात साल कैंपों में गुजारने के बाद NRC और सी ए ए कानून आने पर प्रवासी हिंदुओं ने मोदी सरकार से भी भारत की नागरिकता मांगी, लेकिन प्रवासी हिंदुओं के लिए मोदी सरकार भी वही ढाक के तीन पात वाली साबित हुई। हजारों हिंदू परिवार आज भी अपने ही मुल्क में अस्थायी कैंपों में शरणार्थियों की जिंदगी गुजारने को मजबूर हैं। हद तो तब हो गई जब राजस्थान के जोधपुर में पिछले महीने प्रवासी हिंदू परिवार के ग्यारह लोगों की लाशें पाई गई थीं। सरकार के ढुलमुल रवैये, गरीबी, भुखमरी और लाचारी के चलते प्रवासी हिंदू परिवार अब अपने ही देश को लौट रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि वाघा बॉर्डर के रास्ते चौदह पाकिस्तानी हिंदुओं ने फिर से पाकिस्तान में शरण ले ली है। कन्हैया लाल और नानक राम नामक पाकिस्तानी हिंदुओं ने पत्रकारों को बताया कि भारत में कई साल गुजारने के बाद मोदी सरकार से नागरिकता दिलाने की उम्मीद जगी थी, लेकिन वह भी अब टूट चुकी है। उन्होंने कहा कि बड़ी आबादी के चलते भारत में पहले ही भुखमरी, बेरोजगारी, कोरोना महामारी और गरीबी है। भारत में तरक्की पाना और बेहतर जिंदगी का प्रयास केवल एक तमाशा है। इससे अच्छा तो हम पाकिस्तान में ही जिंदगी गुजार लेंगे। अब देखना यह है कि मोदी सरकार अब पाकिस्तानी हिंदुओं को कब उनकी नागरिकता प्रदान करती है। Bureau report, national leader.